हालो एबरिवन तो आज चलो बनाने चलते हैं मटर पनीर बंगर उसके पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे और अगर आपको मेरी रेसिपी और वीडियो अच्छी लगती तो शेयर और कमेंट और ला अप्शन में कौनरिटी कितनी चाहिए वह सारे में दे दूंगी वहाँ पर तो यहां पर देखिए जो मैंने टमाटर लिया ना इनको उपर से में हलका हलका कट कर ले रही हूं क्यूंकि मुझे टमाटर को बॉयल करना है तो बॉयल करने के बाद में मुझे इनके चिलके को निकालना है तो यहां पर देखिए टमाटर की साथ में ना मेंने जो खड़े गरम मसाले थे उनको भी यहां पर डाल दिया है दोनों को मुझे एक साथ बॉयल करना है और यहां पर देखिए तो आपको शायद पानी का कलर दिख रहोगा कि हलका चेंज हो चुक है ब्राउन काइंड ओफ हो गया है तो अब मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और इनको मैं साइड में रखती हूँ तो अपी अपने दूसरे मसाले की तरफ चलते है तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई लेके रख लिया है उसमें थोड़ा सा तेल डाला है तेल हलका गरम हो जाएगा तो वहाँ पे मैं हरी मिर्ची डाल देती हूँ कट करके तो मैंने यहाँ पे हरी मिर्ची को लंबा-लंबा कट करके डाला है हरी मिर्ची हलकी भून चुकी है तो अब मैंने एक प्यास डाला है उसमें ऐसे लंबे-लंबे चौप करके रफ ली हलका ब्राउन हो जाने के बाद में मैंने इसमें लसन और अद्रग डालके उनको भी हलका सा ब्राउनिश करके रख लिया है और गैस को बंद कर दिया है जब तक प्याज लसन अद्रग ठंडे हो रहे है यहां पर मैं टमाटर को यहां से बाहर निकाल ले रही हूँ पानी से यह देखिए बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुके है और इनकी स्किन भी अपने आप निकल रही है तो आपको जादा महनत करने की भी ज़रूरत नहीं है और यह जो पानी है इसे मैं साइड में करके रख देती हूँ क्योंकि जब मुझे ग्रेवी बनाने पड़ेगी तो मुझे यह पानी यूज करना है तो ग्रेवी के लिए हम यह पानी यूज करेंगे इसको हम साइड में रख देते हैं और टमाटर की जो छिलके ऐसे निकलेवे ना उनको हम निकाल यहां पर देखिए तो यहां पर देखिये मैंने सारे टमाटर की चिलके को निकाल दिया है और इनको मैं चोटे-चोटे पीसेस में कट कर ले रही हूँ क्योंकि यह गरम है और अगर पीचेस में कट करेंगे तो जल्दी थंदे हो जाएंगे तो यहाँ पे देखिए इन टमाटरों को मैंने एक मिक्षर जार में डाल दिया है और अधरक, लेसन, प्याज और मिर्ची को जो मैंने फ्राई किया था हल्का भूना था तो उसको भी मैंने इस में मिक्षर जार में डाला है और थोड़ा सा धन्या पत्ता मैंने डाला है धन्या पत्ता ऑप्षिनल है पर अगर आप चाहो तो प्लीज डाले क्योंकि फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तो ये देखिए मेरे मसाले बनके रेडी हो चुके है तो वापस मैं उसी कड़ाई में तीन बड़ा चमच तेल डाल रही हो तेल मेरा गरम हो चुका है तो यहाँ पर मैंने दो तेस पत्ता ड़ा था वो डाला हलका सा आदा चमच जीरा मैंने स्प्रिंकल किया जीरा तर तर आने लगा तो जो एक छोटी प्यास थी वो मैंने पारिक चौप करके रखा था चोटा चोटा तो उनको मैंने डाला है और हलका मुझे इने भून लेना है हलका ब्राउनिश करना है तो यहाँ पर देखिए प्यास अपकी अच्छी से ब्राउन हो चुकी है तो अब मैंने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धन्या पाउडर और हल्दी पाउडर यह डालके मुझे हलका सा थोड़ा सा अगर आपको लगे कि तेल जादा गरम है तो आप पाने डाल दीजे थोड़ा सा और इनको अच्छे से भूनना है जब तक यह मसाले तेल ना छोड़ दे और गैस की फ्लेम को कम ही रखनी है हमें तो यह देखिए मसालों से तेल निकल गया है और अब जो मैंने प्यूरी बनाई थी वो भी मैं इसमें डाल दे रही हूँ और पांच से दस मिनिट तक कम आज पे मुझे इसे अच्छे से पकाना है बीच-बीच में चलाते हुए तो यह देखिए बॉइल आना शुडू हो गया है अब मैं इनको ढग दे रही हूँ और पांच मिनिट तक मैंने पकाऊंगी बीच-बीच में मैं डखन खोल के चलाना भी है मुझे तो मसाले मेरे अच्छे से पक चुके हैं यह देखिए काफी अच्छे से मसाले पक चुके हैं और अब मैंने इसमें क्रीम पीज डाल दिया है जो हरी मतर होती है हरी मतर थोड़ी सी मैंने बॉयल की थी डालने के पहले तो यहाँ पे आप अगर डालना चाहो बॉयल करना चाहे तो कर सकते हैं नहीं करना चाहे तो ओप्शनल है और यहाँ पे मैंने पनी डाल के इनको एक मिनट तक हलका सभून लिया है और अब मैंने पानी डाल दिया तो अगर आपको लगे कि आपके पास पानी कम है वो मसाला वाला तो आप extra अलग से भी पानी डाल सकते हैं ग्रेवी आपको कितनी चाहिए आप अपने हिसाब से डालिए पर जादा पतला मत बनाईए क्योंकि अच्छा नहीं लगेगा फिर और यहाँ पर मैंने जो एक चमच किचन किंग मसाला था वो उपर से स्प्रिंकल कर दिया है यह देखिए तो मसाले वगेरा सब कुछ अच्छे से मिक्स हो चुके है मेरे अब मैं इनको ढखके 2-3 मिनिट तक पकाऊंगी अगर आपने कच्छी मतर डाली हो तो 5-6 मिनिट तक पकाएं और बन करने के पहले एक बर मतर को चेक कर ले कि वो हो गई है नहीं तो यहाँ पर मेरी मतर पनीर बनके रेडी हो चुकी है काफी अच्छे से मतर और पनीर में जो ग्रेवी था वो अब्सॉफ हुआ है और अब मैं इसमें हलका सा हरा धनिया थोड़ा सा उपपर से स्प्रिंकल करके मिक्स कर देती हूँ तो यह देखिए मतर पनीर की सबजी बनके रेडी हो चुकी है तो आईए इसे हम सर्विंग बोल में सर्फ कर लेते हैं तो अगर आपको मेरी मतर पनीर की सबजी अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चानल को सस्क्राइब करें मेरे वीडियो को लाइक करें और शेर्ज दरूर करें तब तक के लिए बाई बाई